हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। और आज की वीडियो में लोग बात करने जा रहे हैं प्राइस वॉल्यूम के रिलेशनशिप को। प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशनशिप सबसे ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी ट्रेडर, किसी भी इन्वेस्टर, किसी भी swing trading में। अगर आपको ये प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशन नहीं पता है तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि आप बहुत बड़ा स्विंग मिस कर दें। तो प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशन पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये पहले हम आपको रिलेशन समझाएंगे एक से दो मिनट के अंदर कि प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशन कैसा होता है और आप ट्रेंड कैसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिर प्राइस एंड वॉल्यूम का दो एग्जाम्पल दिखाएंगे, एक आरवीएनएल के साथ और एक वॉरिन रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी के साथ। ये दोनों में दो डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स बन रहे थे, इसलिए हम आपको ये प्राइस एंड, अ, का ये दो एग्जाम्पल लिए। बिल्कुल भी बाई एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये दोनों शेयर सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। सबसे पहले समझते हैं प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशनशिप क्या है। तो आप ये समझिए कि अगर आप देखेंगे कि प्राइस किसी भी शेयर का इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, प्राइस अगर किसी भी शेयर का इंक्रीज हो रहा है और वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, जब प्राइस इंक्रीज हो रहा है वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, तो ये अप ट्रेंड सपोर्ट दिखा रहा है। मतलब जब प्राइस इंक्रीज होता है और वॉल्यूम भी इंक्रीज होता है तो ये शेयर एक अपवर्ड ट्रेंड में चल रहा है और आने वाले टाइम में ये शेयर आगे भागेगा और ये एक स्ट्रांग मोमेंटम होता है आगे जाने का। ये इस एग्जाम्पल में हम लोग देख सकते हैं आरवीएनएल, आरवीएनएल को इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं। सबसे पहले आपको वो दिखा देते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो आप अगर ये आरवीएनएल का चार्ट देखेंगे ना, तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि जब भी यहाँ पे शेयर में मूवमेंटम आया है, जब भी ये शेयर ऊपर जा रहा है, ये शेयर हमेशा अपने वॉल्यूम को सपोर्ट कर रहा है और इस शेयर के बाइंग के साथ-साथ इस शेयर में वॉल्यूम भी बेधड़ाका बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी इसको सपोर्ट कर रहा है। तो इस कंडीशन में ये शेयर काफ़ी ऊपर जाएगा और मोमेंटम अपवर्ड ट्रेंड दिखाएगा। वैसे ही आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, जब भी ये शेयर अपवर्ड्स जा रहा है, इसके पास ह्यूज वॉल्यूम है, ठीक है, तो ये शेयर एक अच्छा ह्यूज वॉल्यूम दिखाएगा और ये शेयर ये होता है upward trend. Next second condition पे हम लोग आ जाते हैं। सेकेंड कंडीशन की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि अगर इंक्रीज कर रहा है प्राइस और वॉल्यूम डिक्रीज कर रहा है, उस पर्टिकुलर केस में volume do not support up up trend, मतलब अप ट्रेंड को वॉल्यूम बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहा है और उस कंडीशन में वॉल्यूम ऊपर जाकर फिर से रिवर्सल आ जाएगा और फिर जो प्राइस होगा वो नीचे आ जाएगा। तो जब भी प्राइस वॉल्यूम को सपोर्ट नहीं मिलता है, वॉल्यूम प्राइस का सपोर्ट वॉल्यूम से नहीं मिलता है, तो प्राइस वहां से फिर से रिवर्स आ जाता है। ये आपको समझने वाली बात है, ठीक है। सेकेंड ये कंडीशन था। थर्ड कंडीशन अगर आप देखेंगे तो थर्ड कंडीशन में प्राइस जब भी नीचे गिर रहा है और वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, प्राइस भी नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग डाउनवर्ड ट्रेंड मिलता है। इसका मतलब लोग बेचने में इंटरेस्टेड है क्योंकि वॉल्यूम ज़्यादा है और प्राइस गिरता चला जा रहा है और वॉल्यूम बढ़ता चला जा रहा है, मतलब काफ़ी लोग बेच रहे हैं। सिंपल सा लॉजिक है, अगर प्राइस ऊपर जा रहा है और वॉल्यूम भी ऊपर जा रहा है, मीन्स लोग खरीदने में इंटरेस्टेड है, तो वो शेयर जो होगा वो ऊपर चलता चला जाएगा। अगर प्राइस ऊपर जा रहा है और वॉल्यूम नीचे जा रहा है, मतलब प्राइस के ऊपर जाना लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, वहां पे वॉल्यूम सपोर्ट नहीं कर रहा है, ऊपर जाकर प्राइस फिर से नीचे आ जाएगा। सेकेंड ट्रेंड था। थर्ड ट्रेंड है कि अगर वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है और प्राइस डिक्रीज हो रहा है और वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, लोग बेचने में इंटरेस्टेड है, इसका मतलब ये एक स्ट्रॉन्ग डाउनवर्ड ट्रेंड दिखाता है। फोर्थ, अगर प्राइस डिक्रीज हो रहा है और वॉल्यूम भी डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब ये यहाँ से रिवर्सल दे देगा, यहाँ से एक आपको, अ, ट्रेंड मिलेगा कि ये फिर से रिवर्स हो जाएगा। वॉरेन रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी जो है इसमें फिट बैठता है, आपको दिखाते हैं। अगर आप देखेंगे शेयर में तो यहाँ पे देखिए प्राइस जो है जब बढ़ रहा था, ठीक है, एक एग्जांपल है, बहुत सुंदर सा एग्जांपल है। जब ये प्राइस बढ़ रहा था तो वॉल्यूम आप देखेंगे कि वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा था, ठीक है, पर यहाँ से जब प्राइस घटा तो वॉल्यूम भी रिड्यूस हो गया। इस कंडीशन में प्राइस, अगर प्राइस गिर रहा है और वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब यहाँ से बहुत स्ट्रांग पॉसिबिलिटी है कि प्राइस फिर से रिवर्स हो जाएगा और अपवर्ड ट्रेंड दिखाएगा। ये बहुत ज़रूरी होता है प्राइस एंड वॉल्यूम का रिलेशनशिप आपको समझना। होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको स्टिल कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम डेफिनेटली उस पर रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. अगर आपको लगता है कि ये चैनल थोड़ा सा भी वैल्यूएबल है तो do subscribe this channel and बने रहिए हमारे साथ, और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग चीज़ों पे हम वीडियो लेके आएंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, अपने डिस्कशंस को कमेंट सेक्शन में कैरी आउट कर सकते हैं। और do subscribe this channel and share with others. Thank you so much, bye bye, take care.